अरे तेरी अम्मा है बार बाला, अरे तेरी अम्मा है बार बाला।
यह है प्रेम शुक्ला और सुरेंद्र राजपूत जो हैं वो बीजे कांग्रेस के नेता हैं, प्रेम शुक्ला बीजेपी के नेता हैं। उन्होंने बार वाला की पार्टी कहा तो सुरेंद्र राजपूत ने कहा कि तुम्हारी माँ होगी बार वाला। तो इस लेवल पे पहुंच गया है टेलीविज़न का डिबेट। सोचिए, आप कल्पना कीजिए कि ये हो रहा है राजनीति। एक राजपूत समाज से हैं और एक ब्राह्मण समाज से हैं और ये लोग इस स्तर की राजनीति करते हैं, आप कल्पना कीजिए। लेकिन सबसे बड़ा राजनीतिक सवाल खड़ा कर दिया है लालू प्रसाद यादव ने। अब वो स्वस्थ दिख रहे हैं और उन्होंने 2024 के लिए रणनीति बना दी है। कल उन्होंने कहा था कि नरेंद्र मोदी जी 2024 के बाद आपका क्या होगा ये सोच लीजिए, और आज उन्होंने अपना एक्का खेल दिया है, तुरुप का पत्ता चल दिया है। आज लालू प्रसाद यादव ने सवाल उठाया कि प्रधानमंत्री आवास में उनकी पत्नी क्यों नहीं रहती है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. राजनीति की आज चार बड़ी खबरें हैं। पहली खबरें तो मैंने आपको मोन्टाज में दिखाई, प्रेम शुक्ला जो एक ब्राह्मण समाज से आते हैं, उसके कांग्रेस के सुरेंद्र राजपूत जो राजपूत समाज से आते हैं, उन्होंने साफ साफ कहा, उनकी माँ को गाली दे दिया। मुझे इस पर कुछ नहीं कहना है, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि टेलीविजन का डिबेट कहां पहुंच गया है। दूसरी बड़ी खबर है, लालू यादव ने प्रधानमंत्री को नैतिकता के घेरे में खड़ा कर दिया है, कानून के घेरे में भी खड़ा कर दिया है। पहली बार 2024 से पहले उनको जवाब देना पड़ेगा कि वो अपनी पत्नी के साथ क्यों नहीं रहते हैं, शादी हुई है या नहीं हुई है। ये पब्लिक डिस्कोर्स का मुद्दा बन गया है क्योंकि इस मुद्दे को लालू यादव ने उठाया है। इसका असर क्या होगा सोचिए। इसका असर ये होगा कि भले टीवी अखबार न दिखाए, इस देश की महिलाएं, सोचिए जिस तरह से एक मौर्या फैमिली को लेकर विवाद गहराता जा रहा है। एक एसडीएम मौर्या थी, उसके पति सड़क पर आ गए थे, उन्होंने कहा था कि मेरी पत्नी के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स हैं। अब उस उनकी जांच हो रही है, दुबे जी की भी जांच हो रही है। इसके बाद लालू यादव ने प्रधानमंत्री की पत्नी को लेकर एक सवाल खड़ा कर दिया है। शरद पवार के यहाँ बड़ी बैठक हुई है, वहीं राजस्थान में सचिन पायलट ने साफ कर दिया है कि वो अभी कांग्रेस में रहेंगे और सात चुनाव मिलकर लड़ेंगे। तो टीवी अखबार ये खबरें नहीं दिखाएगा, मैं एक एक करके विश्लेषण करूंगा। टीवी का स्तर देख लीजिए कि किस स्तर का हो गया है, किस तरह से बीजेपी के जो नेता हैं वो दूसरे विपक्षी दलों को मजबूर करते हैं। लेकिन सोचिए, गाली गलौज तो ये लोग करते हैं, लेकिन एससी एसटी ओबीसी के मुद्दों पर चुप्पी होती है। इसकी वजह यह है कि पार्टी सपा हो, बसपा हो, आरजेडी हो, जेडीयू हो, डीएमके हो, ममता बनर्जी हो या कोई भी विपक्षी पार्टी हो, वहाँ जो प्रवक्ता होते हैं वो अमूमन ब्राह्मण समाज के ही होते हैं और वो बीजेपी के लिए बैटिंग करने लगते हैं और उनको अंदाज़ा भी नहीं होता है। जैसे ही इस देश के तमाम विपक्षी दल गैर ब्राह्मण प्रवक्ताओं को, सुरेंद्र राजपूत हों जैसे प्रवक्ताओं को भेजना शुरू कर देगा, खासकर S C, S T, O B C, किसान जातियों के या फिर क्षत्रिय समाज का प्रवक्ता भेजेगा, तब बीजेपी प्रवक्ताओं की बोलती बंद की जा सकती है, जो सुरेंद्र राजपूत ने किया प्रेम शुक्ला के जवाब देकर। अब न उनसे उगलते बन रहा है न निगलते बन रहा है, सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल है। अब दूसरी बड़ी खबर है, सोचिए किस तरह से एक मौर्य फैमिली की खबर को पूरा देश चटकारा ले रहा था। एसडीएम थी उनकी पत्नी, उनके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की बात कही गई, आरोप लगाया गया। उसके बाद पूरा देश चटकारा ले रहा था, तमाम लोगों ने तमाम तरह के सवाल उठाए, महिलाओं के नाम कटवा दिए गए हैं, ये सब कुछ चल रहा था। उसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पत्नी को लेकर लालू यादव ने बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है। जानकार बताते हैं कि लोकसभा चुनाव के जो शपथ पत्र भरा गया था, इलेक्शन कमीशन को जो भरना होता है, गुजरात विधानसभा चुनाव में मैंडेटरी नहीं था कि आपको अपना मार्शियल स्टेटस, मतलब आपका जो वैवाहिक जो आपका जो स्टेटस है वो बताना है। तब तक प्रधानमंत्री मोदी आ, आ, उस कॉलम को खाली छोड़ते थे। लेकिन जब उनको प्रधानमंत्री का चुनाव समय आया, माफ़ कीजिएगा संसद का चुनाव था, और ये मैंडेटरी था कि आपको येस या नो में बताना है कि आप शादीशुदा हैं या शादीशुदा नहीं हैं। उसके बाद उस कॉलम को भरना पड़ा। उसके बाद पता चल गया कि प्रधानमंत्री की शादी हो चुकी है। उस पर भी कई तरह के विवाद हैं, जैसे उनके सर्टिफिकेट को लेकर विवाद हैं। वो कुछ लोगों का कहना है कि चूंकि उनका बाल विवाह हुआ है तो वो हो सकता है कि वो शादी को इलीगल मानते हों और वो बिना तलाक लिए भी अपनी पत्नी से अलग हो सकते हैं। ये एक बड़ा सवाल है जो कि एक लीगल पक्ष है, लेकिन लालू यादव ने इस लीगल पक्ष को बिल्कुल नहीं छेड़ा है। उन्होंने नहीं बोला है, ये तो अब प्रधानमंत्री की तरफ से सफाई आ सकती है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री आवास में अपनी पत्नी को छोड़कर कोई कैसे रह सकता है। इसका पॉलिटिकल इम्पैक्ट क्या होगा? महिलाओं में जागरूकता आई है, महिला आधी आबादी इस देश की है, वो महिला अधिकार के जो जानकार हैं, जो आधी आबादी के पैरोकार हैं, वो ये तमाम सवाल पूछेंगे कि आखिर सच्चाई क्या है। क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बाल विवाह हुआ था? क्या वो अपनी पत्नी से लीगल तरीके से अलग हैं? एक प्रधानमंत्री के पद पर है वो, भले उनका ये निजी लाइफ हो, लेकिन ये सारे सवाल तो बनते हैं जिसको लालू यादव ने छेड़ दिया है। अगर प्रधानमंत्री की तरफ से चुप्पी सधी रहती है, इस पर जवाब नहीं आता है, मुझे अंदाज़ा है टीवी अखबार तो इस पर बहस करेगा नहीं। आपको बता दूं कि अमेरिका में अमूमन उस कैंडिडेट को ज़्यादा महत्व दिया जाता है जिसके बारे में कहा जाता है कि वो फैमिली मैन है, जबकि वहाँ डिवोर्स रेट बहुत ज़्यादा है।
बराक ओबामा को इसका फ़ायदा मिला था, ट्रंप को इसका नुकसान हुआ था, जो बिडेन अभी भी है उनको भी फैमिली मैन नहीं माना जाता है। यूरोप के तमाम देशों में डिवोर्स रेट जो है वो महिलाओं की तरफ से सबसे ज़्यादा होती है। तो सवाल है कि नरेंद्र मोदी को नैतिकता के तकाजे पर लालू यादव ने कसना शुरू कर दिया है और वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जवाब दें कि वो अपनी पत्नी के साथ क्यों नहीं रहते हैं। इसका दो या तीन ही जवाब हो सकता है। पहला जवाब, या तो इस शादी को इलीगल कहा जा सकता है अगर ये बाल विवाह हुआ है तो। अगर बाल विवाह नहीं हुआ है तो क्या दोनों डिवोर्स ले चुके हैं, और अगर ऐसा भी नहीं है तो क्या दोनों अपनी सहमति से अलग-अलग रहते हैं। ये तमाम सवाल हैं जो पब्लिक डोमेन में बहस बन गई है। तो लालू यादव ने ये बड़ा पत्ता खेल दिया है और नैतिकता के आधार पर नरेंद्र मोदी को बैकफुट पर ला दिया है। इससे पहले उन्होंने कहा था कि लालू, लालू यादव का बयान था कि 2024 में इनको उखाड़ फेंकेंगे और इसके बाद इनका क्या होगा ये सोचना पड़ेगा। लालू यादव तेजस्वी यादव पर चार्जशीट के बाद से अब लगातार हमलावर हैं। वहीं दूसरी बड़ी खबर है, शरद पवार की आज दिल्ली में बैठक हो रही है। बीजेपी के लिए मुश्किल बढ़ सकती है क्योंकि जिस तरह से बड़े नेताओं को, खासकर जो सीनियर नेता है उनको जिस तरह से ह्यूमिलिएट किया जा रहा है, उनकी पार्टी को तोड़ा जा रहा है, इस लिहाज से चाहे वो ममता बनर्जी हों, चाहे वो शरद पवार हों जो कि मराठा समाज से आते हैं, लालू यादव हो जो ओबीसी कम्युनिटी से आते हैं, या किसान समाज, उनसे पहले ही जाट समाज के लोग नाराज हैं। तो ये बड़ा सवाल है। इस तरह से आपको अभी तो लग रहा होगा कि ये सारे फायदे दिख रहे हैं बीजेपी के लिए, उनकी सरकार मजबूत हो रही है, लेकिन वोट के हिसाब से भारत एक इमोशनल देश है, सिंपैथी को लेकर लोग बहुत व्यवहार करते हैं। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद राजीव गांधी सत्ता में आए थे, मान्यवर कांशीराम साहब के परिनिर्वाण के बाद मायावती जी सत्ता में आई थी, जगन मोहन रेड्डी भी मुख्यमंत्री बने थे सिंपैथी वोट से। तो मैं फिर कह रहा हूं, अगर जिस तरह से सीनियर नेताओं को परेशान किया जा रहा है और जो लोग नाराजगी है, ऐसे में ये बात साफ है कि अगर लोगों ने इसको मुद्दा बना लिया किसान कम्युनिटी ने, तो 2024 में बीजेपी के लिए मुश्किल होगी। वहीं सचिन पायलट, आज राजस्थान को लेकर कांग्रेस की बड़ी बैठक हुई। सचिन पायलट ने साफ कर दिया है कि वो कांग्रेस में ही रहेंगे, मिलकर ही चुनाव लड़ेंगे। टीवी अखबार ये खबर भी नहीं दिखाएगा। तो ये आज की सबसे बड़ी पॉलिटिकल अपडेट थी जो मैं आपको दे रहा था। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। क्या लालू यादव ने नरेंद्र मोदी जी की पत्नी को लेकर, प्रधानमंत्री की पत्नी को लेकर जो सवाल उठाए हैं, क्या उस पर महिलाओं का समर्थन मिल पाएगा? क्या उस पर बीजेपी की तरफ से कोई जवाब आएगा? क्या टेलीविज़न पर कोई बहस होगा? और क्या लालू यादव ने ये बड़ा इमोशनल मुद्दा राजनीतिक तौर से उठाकर गलती की है या उनको फ़ायदा होगा? आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।